नमस्कार दोस्तों, आपके अपने vedic astro life YouTube channel पर स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं मीन राशि वाले जातकों का मई 2024 का महीना कैसा रहेगा। दोस्तों, आपको मई के महीने में किन क्षेत्रों में शुभ समाचार की प्राप्ति होगी और कहाँ आपका भाग्योदय होगा, किस फील्ड में आपका भाग्योदय होगा। एक से इकतीस मई 2024 के अंतर्गत आपके जीवन में कौन-कौन सी घटनाएं घटित हो सकती हैं, आपके जीवन में और आपके साथ क्या-क्या हो सकता है। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल में नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटे के बटन पर क्लिक कीजिए, जिससे कि हमारी वीडियो आपको सबसे पहले प्राप्त हो। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको संपूर्ण जानकारी देंगे। वीडियो को अंत तक जरूर देखें ताकि इसमें कही गई बातें आपको अच्छे से और स्पष्ट समझ में आ सके। तो आइए चलते हैं वीडियो की ओर। सबसे पहले हम बात करेंगे कि मीन राशि वाले जातकों की कुंडली में कौन से ग्रह कहाँ विराजमान हैं और किस अवस्था में हैं और जो ग्रह विराजमान है आपको कितने अच्छे परिणाम देने में सक्षम होंगे। तो दोस्तों, मीन राशि वाले जातकों की कुंडली में आपके फर्स्ट हाउस में राहु, बुध और मंगल तीनों एक साथ विराजमान हैं। आपके थर्ड हाउस में वृषभ राशि के साथ देवगुरु बृहस्पति विराजमान हैं और आपके सेवंथ हाउस में कन्या राशि के साथ केतु विराजमान है। आपके ट्वेल्थ हाउस में कुंभ राशि के साथ शनिदेव विराजमान हैं। तो आइए जान लेते हैं कि मीन राशि वाले जातकों के जीवन में कौन-कौन सी घटनाएं घटित हो सकती हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि मीन राशि वाले जातकों का स्वास्थ्य कैसा रहेगा मई 2024 में। तो यहाँ पर आपका जो स्वास्थ्य रहेगा, तो यहाँ पर आपका मन भटक सकता है, मानसिक तनाव हो सकती है, टेंशन हो सकती है और आपके अंदर क्रोध की अधिकता हो सकती है। तो ये चीज़ें आपको देखने को मिल सकता है। बाकी थोड़ा सा आप अपने खाने पीने पर विशेष ध्यान दें, बाकी कोई बड़ी इशू नहीं होगी। उसके बाद आइए चलते हैं कि आपका प्रेम प्यार कैसा रहेगा मई 2024 में। तो मीन राशि वाले जातकों का जो प्रेम प्यार है वो सामान्य स्थिति में रहेगा, ना बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा और ना ही बहुत ज़्यादा ख़राब। थोड़ा बहुत वाद विवाद भी रहेगा, लेकिन कोई बड़ी इशू नहीं होगी, ब्रेकअप नहीं होगा। बात करते हैं पढ़ाई की, तो पढ़ाई यहाँ पर आपकी सामान्य स्थिति रहेगी। यहाँ पर आपका पढ़ाई से जुड़े मन भटक सकते हैं, इधर उधर की चीज़ों पर आप ज़्यादा ध्यान दे सकते हैं, तो इसलिए आप यहाँ पर सतर्क होकर चलें। बात कीजिए संतान योग का, तो मीन राशि वाले जातक यहाँ पर थोड़ा सा आप वेट कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर संतान योग के कोई भी योग नहीं देखे जा रहे हैं, तो इसलिए आपको थोड़ा सा इंतज़ार करना पड़ सकता है। फैमिली प्लानिंग के लिए थोड़ा सा आपको इंतज़ार करना पड़ेगा।
उसके बाद बात की जाए वैवाहिक जीवन के बारे में तो यहाँ पर आपके वैवाहिक जीवन में थोड़ा सा स्थिति सामान्य रहेगी क्योंकि राहु की भी दृष्टि जा रही है और मंगल की भी दृष्टि जा रही है। तो आपके वैवाहिक जीवन में थोड़ा सा मन मुटाव हो सकते हैं, वाद विवाद हो सकते हैं। तो इसलिए आप थोड़ा सा उस चीज़ को लेकर सतर्क रहें और आप अपने वैवाहिक जीवन को लेकर सतर्क रहें, ध्यान ज़्यादा आपको देना पड़ेगा। कई बार रिश्ते खराब होते होते बच जाएंगे क्योंकि यहाँ पर देवगुरु बृहस्पति की पांचवी दृष्टि आपके सप्तम भाव पर जा रही है। तो यहाँ पर आपके वैवाहिक जीवन को खराब नहीं करेंगे, कितनी भी लड़ाई झगड़े होंगे वहाँ से आपको ये बचा ले जाएंगे। व्यापार की बात की जाए तो meen rashi वाले जातकों का व्यापार काफ़ी शानदार रहने वाला है मई के महीने में, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति की पांचवी दृष्टि आपके सेवन्थ हाउस पर जा रही है। तो यहाँ पर व्यापार के लिए काफ़ी अच्छा रहने वाला है। यहाँ पर आपको व्यापार से काफ़ी ज़्यादा लाभ भी देखने को मिलेंगे। और साथ ही meen rashi वाले जातकों का जो भाग्य है, भाग्य भी आपका साथ देगा, भाग्य भी आपके साथ रहेगा, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति की सातवीं दृष्टि आपके नाइन्थ हाउस पर जा रही है। तो यहाँ पर आपका भाग्य अच्छा रहेगा, भाग्य से जुड़े काम आपके सफलतापूर्वक समाप्त होंगे। अब बात करते हैं कि आपकी नौकरी कैसी रहेगी, तो नौकरी भी आपकी अच्छी रहेगी, कोई भी दिक्कत नहीं होगा। नौकरी में आपको थोड़ा सा मेहनत ज़्यादा करनी पड़ सकती है, लाभ आपको मिलेगा बट धीरे धीरे मिलेगा, एक साथ आपको नहीं मिलेगा। तो ये चीज़ आपके लिए बहुत ही अच्छी रहने वाली है। देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि आपके इलेवेंथ हाउस पर भी जा रही है, तो यहाँ पर आपका कोई ना कोई इच्छा पूर्ण होगा और साथ ही आपको धन लाभ भी देखने को मिलेगा। तो ये चीज़ें आपके लिए बहुत ही बेहतर रहने वाली है। अगर आप ऑनलाइन से जुड़े हुए कार्य करते हैं या फिर राइटर हैं तो आपका काम अच्छा रहेगा। सेल्स मीडिया से जुड़े कार्य करते हैं तो वहाँ से आपको अच्छे धन लाभ देखने को मिल सकते हैं, आपका कार्य भी अच्छा चलेगा। विदेश से जुड़े कार्य करते हैं इंपोर्ट एक्सपोर्ट का, तो वहाँ से आपके कार्य अच्छे रहेंगे, आपको कार्य में सफलता की प्राप्ति होगी। और मई के महीने में भी आपके धन में वृद्धि देखने को मिलेगी। आपके जो छोटे भाई बहन हैं उनके साथ आपका संबंध बेहतर देखने को मिल सकता है। तो meen rashi वाले जातकों को मई के महीने में आपके जीवन में ये सारी घटनाएं घटित हो सकती हैं। तो जहाँ जहाँ आपके लिए समय अच्छा है तो वहाँ तो ठीक है, बाकी जहाँ ख़राब है तो वहाँ पर आपको ध्यान देना पड़ेगा। तो दोस्तों, यदि आप सभी को हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कीजिए।